नमस्कार मित्रों, स्वागत है, बने रहिए BANARSI ANCHAL के साथ। तो आज एक फिर practice paper पे आते हैं और ये एक्चुअली assistant professor का पेपर है जो आया हुआ है। तो लीजिए अपना नियमित प्रयास करने के दौर में पहला क्वेश्चन, <clears throat> निम्नलिखित में कौन एक ऋग्वेद की जीवित शाखा है? माध्यंदिन, काठक, साकल, तैत्तिरीय। तो जो इसमें से एक ऋग्वेद की जीवित शाखा है, सही उत्तर है आपका कौन सा? साकल। तो मित्रों मेनली जो वेदों की कई शाखाएं हैं जिन्हें चरण की संज्ञा दी गई है, और साकल शाखा ऋग्वेद से जुड़ी एकमात्र जीवित शाखा है। यजुर्वेद को शुक्ल यजुर्वेद, कृष्ण यजुर्वेद को दो शाखाओं में बांटा गया है, और जो सामवेद की हैं उसमें पता होगा मित्रों कौथुम, राणायनीय, जैमिनीय और तलौकार, ये तीन शाखाएं हैं। अथर्ववेद की शाखा है सौनक और पिप्पलाद। तो वर्तमान में हम कह सकते हैं कि साखल शाखा सबसे प्रमाणित और जीवित शाखा है। <clears throat> दूसरा प्रश्न, कौन सा अभिलेख कुषाण वंश की वंशावली का उल्लेखनीय संकेत देता है? आरा लेख, सुरकोटल लेख, रबतक लेख या फिर आपका मथुरा लेख। तो सही उत्तर है जो अभिलेख कुषाण वंश की वंशावली का उल्लेखनीय संकेत देता है वो है आपका रबतक लेख। और रबतक लेख के बारे में कुछ विशेष अगर कह सकें तो अफगानिस्तान के बगलान प्रांत में स्थित मित्रों ये सुर्ख कोतल के पास रबतक नामक स्थान पर काफिर का किला नामक एक पहाड़ी पर उन्नीस सौ तिरानवे में रबतक अभिलेख की खोज की गई। और बैक्ट्रियन भाषा यूनानी लिपि, देख लीजिएगा भाषा बैक्ट्रियन है और लिपि यूनानी है। इस लेख का प्रथम संपादन तथा अनुवाद निकोलस सिमस विलियम्स तथा जो क्रिव ने किया था। रबतक अभिलेख प्रथम अभिलेख है जिसमें कुषाण शासकों की वंशावली दी गई है। इस अभिलेख में कनिष्क काल के सफर नामक अधिकारी का वर्णन भी है। <clears throat> तीसरा, भारत में लेखों और चित्रों युक्त सिक्कों का प्रचलन निम्न में से किसने करवाया? तो मौर्यों द्वारा, आपका इंडो सीथियन द्वारा, इंडो ग्रीक द्वारा या फिर कुषाणों द्वारा। तो सही उत्तर क्या होगा? अनुमान लगाइए मित्रों। तो सही उत्तर इसका है आपका भारत में लेखों और चित्रों युक्त सिक्कों का प्रचलन जिसने करवाया वो है आपका इंडो ग्रीक द्वारा। लेखों और चित्र युक्त सिक्कों का प्रचलन सबसे पहले इंडो ग्रीक शासकों द्वारा करवाया गया और भारतीय प्रदेश में वर्गाकार चौकोर मुद्रा का प्रवर्तन करने वाले प्रथम इंडो ग्रीक शासक एंटियोकस प्रथम था। कौन? एंटियोकस प्रथम। चौथा प्रश्न, अशोक के किस शिलालेख में कारुवकी और पुत्र तिवर का उल्लेख मिलता है? तो लघु शिलालेख सात, रानी का शिलालेख, लघु शिलालेख तेरह या फिर स्तंभ लेख सात। तो अशोक के जिस शिलालेख में कारुवकी और पुत्र तीवर का उल्लेख मिलता है, सही उत्तर है आपका बी, रानी का शिलालेख। कौशाम्बी या प्रयाग लघु स्तंभ लेख को मित्रों रानी का शिलालेख या रानी का अभिलेख या साम्राज्ञ अभिलेख कहा जाता है। इसकी खोज 1834 ईस्वी में कैप्टन बॉन्ड द्वारा किया गया था और इस लेख में मित्रों अशोक की रानी के दान पुण्य का उल्लेख मिलता है और साथ ही उसके पुत्र तीवर का उल्लेख मिलता है। अशोक के अभिलेख में वर्णित यही एकमात्र पत्नी तथा पुत्र हैं और इस लेख को मित्रों अशोक के दानात्मक अभिलेख भी कहा जाता है। यह लघु स्तंभ लेख में लिखा है कि उपासकों को प्रत्येक उपोषित दिवस पर आकर इस नियम को पालन करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव, निम्नलिखित ऐतिहासिक स्थलों को भौगोलिक दृष्टि से उत्तर से दक्षिण के क्रम में व्यवस्थित करें। तो देख लीजिए, द्वार समुद्र, श्रवण बेलगोला, आपका मान्यखेत और एहोल, एहाल। तो सही उत्तर क्या होगा? सबसे पहले उत्तर से दक्षिण के क्रम में करना है मित्रों, तो अपना भी अनुमान लगाइए। तो सही उत्तर है सबसे पहले आपका आ जाएगा उत्तर में आपका सी मान्यखेत पहले नंबर पे, फिर डी एहोल दूसरे पे, तीसरे पे द्वार समुद्र और चौथे पे श्रवण बेलगोला। तो कह सकते हैं आपका उत्तर डी सही है। अगला प्रश्न क्वेश्चन सिक्स, कीर्ति कौमुदी का लेखक कौन था? A Rajashekhar, B Merutung, C Udayaprabha, D Someshwar Dev. तो कीर्ति कौमुदी का आपके लेखक अनुमान लगाइए। तो कीर्ति कौमुदी का लेखक थे आपके डी सोमेश्वर देव आपके सही उत्तर हैं। गुजरात के चौलुक्य वंश का इतिहास हमें मुख्य रूप से मित्रों जैन लेखकों के ग्रंथों से ज्ञात होता है और ये लेखक चौलुक्य शासकों की राज्यसभा में निवास करते थे। इन ग्रंथों में हेमचंद्र का द्वार काव्य है, द्वाश्रय काव्य, मेरुतुंग की सूरी का कुमार भूपाल चरित, जिनके अध्ययन से हमें इस वंश के शासकों के राजनीतिक और सांस्कृतिक उपलब्धियों का ज्ञान होता है। क्वेश्चन सेवन, मुरुजुल जहाब के लेखक कौन थे? सुलेमान, अल मसूदी, अल बिलादुरी, मिनहाजुद्दीन। तो मुरुजुल जहाब के लेखक आपके हैं अल मसूदी। क्वेश्चन एट, निम्नलिखित में से कौन सा मानव प्रकार निम्न पुरापाषाण संस्कृति से जुड़ा है? Homo habilis, Homo erectus, Homo neanderthalensis, Grimaldi. तो सही उत्तर है आपका, अपना अनुमान लगाइए मित्रों, सही उत्तर है बी होमो इरेक्टस। मानव प्रकार पुरापाषाण संस्कृति से जुड़ा है। क्वेश्चन नाइन, मध्य पाषाणकालीन उपकरणों के निर्माण में निम्न तकनीकों में कौन सी पद्धति प्रयोग में नहीं ली जाती थी? तो नहीं पे विशेष ध्यान रहेगा। दबाव तकनीक, आपका घात प्रतिघात तकनीक, प्लूटिंग तकनीक और घर्षण तकनीक। तो मध्य पाषाणकालीन उपकरणों के निर्माण में जो तकनीक प्रयोग में ली जाती थी, सबसे पहले उसे देख लेते हैं। प्रेशर टेक्निक ली जाती थी, घात प्रतिघात तकनीक, परक्यूशन टेक्निक ये भी ली जाती थी, फ्लटिंग टेक्निक ये भी ली जाती थी, घर्षण तकनीक नहीं ली जाती थी। क्वेश्चन टेन, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग किस वर्ष में अस्थायी विभाग बना? 1900, 1902, 1904, 1906। तो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग जिस वर्ष में अस्थायी विभाग बना वो है आपका 1906। क्वेश्चन 11, जॉन मार्शल के बाद भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण का महानिदेशक किसे बनाया गया? H Hargreaves, Dayaram Sahni, J F Blakiston, Mortimer Wheeler. तो जॉन मार्शल के बाद भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण का महानिदेशक जिसे बनाया गया वो है आपका ए एच हरग्रीव्स।
और मित्रों, जो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण है उस विभाग की स्थापना कब हुई? 1861 में। 1906 में इसको अस्थायी बना दिया गया और प्रथम महानिदेशक 1871 में कनिंघम को बनाया गया। जॉन मार्शल 1902 से 28 तक पुरातत्व विभाग के महानिदेशक रहे और इसके बाद एच हरग्रीव्स 1928 से लेकर 1931 तक महानिदेशक रहे। दयाराम साहनी मित्रों 1931 में इसके महानिदेशक बने, जो प्रथम भारतीय थे। क्वेश्चन 12, निम्नलिखित में कौन पोटेशियम आर्गन तिथिकरण के लिए उपयुक्त है? जली हुई मिट्टी, बेसाल्ट, जली हुई हड्डी या मृदभांड। तो जो पोटेशियम आर्गन तिथिकरण के लिए उपयुक्त है वो है आपका B basalt. Question 13, Mortimer Wheeler ने किस उत्खनन विधि की तुलना एक रेलगाड़ी की समय सारणी से की है जिसकी गाड़ी का कोई पता नहीं है? तो सही उत्तर क्या होगा? पहले ऑप्शंस को देखते हैं। ए शैक्षिक उत्खनन की विधि, बी क्षैतिज उत्खनन की विधि, समानांतर उत्खनन की विधि या चतुष्पाद उत्खनन की विधि। तो सही उत्तर है मित्रों आपका ए शैक्षिक उत्खनन की विधि। Question 14, notes on archaeology for guidance in the field नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो J G D Clark, Mortimer Wheeler, Glenn Daniel, O G S Crawford. तो सही उत्तर है notes on archaeology for guidance in the field के लेखक हैं आपका D O G S Crawford. J G D Clark मित्रों the prehistoric cultures of the horn of Africa लिखे हैं। मार्टिमर व्हीलर की एक पुस्तक है अर्ली इंडिया एंड पाकिस्तान। और मित्रों notes on archaeology for guidance in the field ये क्रॉफोर्ड की है। एक cultural history of India A L Basam कभी कभी पूछ लिया जाता है। क्वेश्चन 15, निम्नलिखित पुरापाषाणिक स्थलों को तिथि क्रमानुसार व्यवस्थित करना है। ज्वालापुरम 9, अतिरमपक्कम, ईशामपुर, जलालपुर और दीना। तो सही उत्तर क्या है अनुमान लगाइए मित्रों। तो सही तिथि क्रम में सबसे पहले आपका आ जाएगा अतिरमपक्कम, अतिरमपक्कम, फिर आया आपका ईशामपुर, फिर आपका जलालपुर दीना और अंतिम में ज्वालापुरम 9। तो सही उत्तर है बी।
क्वेश्चन सिक्सटीन, निम्नलिखित में से कौन नौ पाषाण स्थलों की तिथि छह सहस्त्राब्दी ईसा पूर्व है? कोल्डिहवा, महगड़ा, टोकवा, पंचो। तो जो नौ पाषाण स्थलों की तिथि छह सहस्त्राब्दी ईसा पूर्व है वो है आपका Koldihwa, Tokwa. B correct answer. Question seventeen, निम्नलिखित में से कौन दो उत्खनित अशुलियन स्थल हैं? चिरकी निवासा, चिरांद, बाघोर, होशंगी। तो जो दो उत्खनित अशुलियन आपके स्थल हैं वो हैं आपके, अपना भी अनुमान लगाइए मित्रों, पहला चिरकी निवासा और Hosangi. C correct answer. Question eighteen, निम्नलिखित स्थलों के सांस्कृतिक अनुक्रम को कालानुक्रम के अनुसार व्यवस्थित करना है। तो देख लीजिए, अहाड़, बीरभानपुर, श्रावस्ती, गुफकराल। तो कालानुक्रम के अनुसार जो व्यवस्थित करना है उसमें सबसे पहले आपका है बीरभानपुर, फिर गुफकराल, फिर अहाड़ और अंतिम में श्रावस्ती। तो कह सकते हैं ए करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नाइनटीन, निम्नलिखित में से किस संस्कृति में मृतक के निचले पैर को दफनाने से पूर्व काट दिया जाता था? जोरबी संस्कृति, नवपाषाण संस्कृति, कायथा संस्कृति या फिर चित्रित दूषण मृदभांड संस्कृति। तो जिस संस्कृति में मृतक के निचले पैर को दफनाने से पूर्व काट दिया जाता था वो है आपका ए जोरबे संस्कृति। क्वेश्चन ट्वेंटी, निम्नलिखित मानव समूह में से कौन एक सबसे बुद्धिमान प्रकार माना जाता है? Homo habilis, Homo erectus, Homo ergaster, Homo neanderthalensis. तो मानव समूह में से एक जो सबसे बुद्धिमान प्रकार माना जाता है वो है आपका D Homo neanderthalensis. Question twenty one, Muchthal Chintamani Gavi एक पुरातात्विक गुफा स्थल का संबंध निम्न में से है। निम्न पुरापाषाण संस्कृति, मध्य पुरापाषाण संस्कृति, उच्च पुरापाषाण संस्कृति या मध्य पाषाण संस्कृति। तो सही उत्तर है मुच्छतल चिंतामणि गवी एक पुरातात्विक गुफा स्थल का संबंध आपके सी उच्च पुरापाषाण संस्कृति से है।
क्वेश्चन ट्वेंटी टू, निम्नलिखित स्थलों में से कौन स्थल प्रारंभिक हड़प्पन चरण से संबंधित नहीं है? तो नहीं पे विशेष ध्यान रहेगा। राखीगढ़ी, धौलावीरा, कुणाल, हुलास। तो जो हड़प्पन स्थल प्रारंभिक हड़प्पन चरण से संबंधित है, सबसे पहले उनको देख लीजिए। राखीगढ़ी है, हाँ है। धौलावीरा है, ये भी है। कुणाल ये भी है। हुलास मित्रों ये नहीं है। क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री, ऋग्वेद में सरस्वती नदी की किन सहायक नदियों का उल्लेख है? दृषद्वती एवं अपया, बी सिंधु एवं चिनाब, रावी एवं झेलम, सिंधु एवं रावी। तो ऋग्वेद में सरस्वती नदी की जिन सहायक नदियों का उल्लेख है, अनुमान लगाइए मित्रों कौन सा है? तो वो है आपका ए दृषद्वती एवं अपया नदी। ट्वेंटी फोर, ऋग्वैदिक पर्जन्य किसके देवता थे? वर्षा, जल, नदी के, अग्नि के, पृथ्वी के, वनस्पति के। तो ऋग्वैदिक पर्जन्य जिसके देवता थे वो है आपका ए वर्षा, जल और नदी के। क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव, मृदभांड खंड पर नर्तकी का उत्खनन किस स्थान से प्राप्त हुआ है? मोहनजोदड़ो, कुणाल, सिनौली, भिराना। तो सही उत्तर क्या है मित्रों? अनुमान लगाइए। आपका मृदभांड खंड पर नर्तकी का उत्खनन जिस स्थान से प्राप्त हुआ है वो है आपका डी भिराना। क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स, निम्नलिखित को सुमेलित करना है और दिए गए कूट से सही उत्तर का है। तो सुमेल कर लेते हैं मित्रों। ऋग्वेद, ऋग्वेद का अध्येता कौन था? तो होरोत या होता। यजुर्वेद का मित्रों अघर्वयु। सामवेद का अनुमान लगाइए उद्गाता या उद्ग्रात। अथर्ववेद ब्राह्मण। ट्वेंटी सेवन, निम्नलिखित में से कौन वैदिक देवता का उल्लेख बोगज कोई अभिलेख में मिलता है? इंद्र मित्र नासत्य वरुण, अग्नि इंद्र मित्र नासत्य, मित्र नासत्य वरुण यम, या फिर नासत्य वरुण यम अग्नि। तो जिन वैदिक देवताओं का उल्लेख बोगज कोई अभिलेख में मिलता है वो है आपके इंद्र मित्र नासत्य वरुण।
ट्वेंटी एट, जनक याज्ञवल्क्य कथानक निम्न में प्राप्त होता है। शतपथ ब्राह्मण, ऐतरेय ब्राह्मण, बृहदारण्यक उपनिषद, कठोपनिषद। तो जनक याज्ञवल्क्य कथानक प्राप्त होता है आपका सी बृहदारण्यक उपनिषद। ट्वेंटी नाइन, वैदिक काल में भटकी हुई गायों को सकुशल घर पहुँचाने वाला देवता किसे माना जाता था? तो वैदिक काल में भटकी हुई गायों को सकुशल घर पहुँचाने वाला देवता आपके माना जाता था सी पूषण। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी, निम्न में से कौन सा इतिहासकार सिकंदर के समकालीन था? कर्टियस, प्लिनी, अरिस्टोबुलस, जस्टिन। तो जो इतिहासकार सिकंदर के समकालीन था वो है आपका सी अरिस्टोबुलस। क्वेश्चन थर्टी वन, किस यूनानी शासक ने कविशीय नगर देवता का लेख अपने सिक्कों पर उत्कीर्ण कराया? A Menander, B Eucratides, C Demetrius, D Euthydemus. तो जिस एक मुद्रा में कपिशीय नगर देवता कहा गया है जिस शासक को, वो है आपका बी यू, सॉरी मित्रों, Eucratides. Thirty two question number, हखामनी राजवंश के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करना है। तो हखामनी राजवंश के संदर्भ में कौन से कथन आपके सही हैं? तो देख लेते हैं। पहला, सिकंदर ने गौगामेला के युद्ध में दारा तृतीय को पराजित किया था, तो सही कथन है, हाँ कि ना? हाँ, बिल्कुल सही कथन है। बी, अरबेला आधुनिक ईरान में स्थित है, सही है, तो नहीं। सी, हमदान एवं नक्श ए रुस्तम दारा प्रथम के अभिलेख हैं, तो सही है, हाँ बिल्कुल सही है। तो कह सकते हैं ए और सी कथन सही है। क्वेश्चन थर्टी थ्री, किस ग्रंथ में क्षुद्रकों का उल्लेख पहली बार हुआ है? महावस्तु, पाणिनि का गणपाठ, सी महाभारत या फिर डी पतंजलि का महाभाष्य। तो अपना अनुमान लगाइए मित्रों, कौन सा सही है? क्षुद्रकों का उल्लेख सबसे पहली बार कहाँ हुआ है? तो वो हुआ है आपका बी पाणिनि के गण पाठ में।
और यवन इतिहासकारों ने मित्रों संभवतः इन्हीं का उल्लेख ओवर्स कोई के रूप में किया है। और सिकंदर के समय शूद्रक लोग मालव के पूर्व झेलम और चिनाब के संगम के निचले भाग में रहते थे। धीरे धीरे ये लोग राजस्थान की ओर चले आए। नोहर सरदार शहर में इनके दो सिक्के भी प्राप्त हैं। क्वेश्चन थर्टी फोर, भिक्षुकों का कौन सा वर्ग बुद्ध के प्रति विरोधी भावनाएं रखता था? पंचकोंडिन्य, सप्तनिघंट, षडवर्गीय, चत्वारि शंखध्वज। तो भिक्षुकों का जो वर्ग बुद्ध के प्रति विरोधी भावनाएं रखता था वह है आपका सी, षडवर्गीय। क्वेश्चन थर्टी फाइव, अर्थशास्त्र में वर्णित शासन के उपविभागों का निम्नलिखित में से कौन सा मेल सही नहीं है? तो देख लीजिए क्या होगा। ए स्थानीय एक हजार गांवों का समूह सही है, तो हाँ सही है। बी द्रोणमुख चार गांवों का, चार सौ गांवों का समूह, तो ये सही है मित्रों। तो क्या कहेंगे, ये खारवाटिक दो सौ गांवों का समूह, संग्रहण सौ गांवों का समूह। तो आपका मित्रों ये द्रोणमुख भी बिल्कुल सही है, चार सौ गांवों का समूह, खारवाटिक दो सौ गांवों का समूह और संग्रहण मित्रों ये है दस ग्रामों का समूह, ये आपका गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन थर्टी सिक्स, प्राचीन काल में नालंदा महाविहार के कुलपति कौन थे? गुणमती, दीपंकर, सारिपुत्र, शीलभद्र। तो प्राचीन काल में नालंदा महाविहार के आपके कुलपति थे। सही उत्तर क्या होगा? डी शीलभद्र। क्वेश्चन थर्टी सेवन, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? कपिलवस्तु, बुली सही है मित्रों, पिपलीवन, मौर्य, पावा, मल्ल, सुमसुमार, भग। तो आपका जो सही नहीं है वो है कपिलवस्तु बुली। कपिलवस्तु का मित्रों क्या है? शाक्य, जो गणराज्य था वो शाक्य था। पिपलीवन के मौर्य, पावा के मल्ल, सुमसुमार के भग।
क्वेश्चन थर्टी एट, निम्नलिखित में से किस ग्रंथ से चेटक द्वारा अजातशत्रु के विरुद्ध काशी और कौशल के राजाओं के साथ मिलकर संघ बनाने का उल्लेख है? आवश्यक चूर्णी, हरिवंश पुराण, आराधना कोश, निर्यावली सूत्र। तो जिस ग्रंथ में चेटक द्वारा अजातशत्रु के विरुद्ध काशी और कौशल के राजाओं के साथ। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, श्वेतांबरों के अनुसार महिला तीर्थंकर कौन थी? आदिनाथ, नेमिनाथ, मल्लीनाथ, पार्श्वनाथ। तो सही उत्तर क्या होगा? श्वेतांबरों के अनुसार महिला तीर्थंकर आपके सी मल्लीनाथ। क्वेश्चन फोर्टी, अशोक के किस शिलालेख के शीर्ष पर गज की आकृति के उत्कीर्णन के साथ गजतमे लेख अंकित है? तो मानसहेरा आपका, गिरनार, कालसी, धौली। तो सही उत्तर है, सही उत्तर आपका सी कालसी। इसी के ऊपर गजतमी लेख अंकित है। और मित्रों ये कालसी शिलालेख उत्तराखंड के देहरादून में स्थित है और इसकी खोज 1860 में फोरेस्ट महोदय ने किया था। किसने? फोरेस्ट महोदय ने। क्वेश्चन 41, निम्नलिखित में से कौन सा अभिलेख बलिवर्द शैली में लिखा गया है? सार ई कुना अभिलेख, एरागुडी अभिलेख, निगाली सागर अभिलेख, रुम्मिनदेई अभिलेख। तो सही उत्तर क्या होगा? जो अभिलेख बलिवर्द शैली में लिखा गया है वो है आपका, अनुमान लगाइए मित्रों, बी एरागुडी अभिलेख। और एरागुडी जो अभिलेख है मित्रों आंध्र प्रदेश के कुरनूल जिले में है और जिसकी खोज उन्नीस सौ उनतीस अणु घोष ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन 42, मौर्य प्रशासन में कुप्पे अध्यक्ष प्रभारी अधिकारी थे। परिवहन संसाधन, कृषि संसाधन, जल संसाधन, वन संसाधन। तो मौर्य प्रशासन में कुप्पे अध्यक्ष प्रभारी अधिकारी आपके थे, अनुमान लगाइए डी वन संसाधन। और कौटिल्य के अर्थशास्त्र में मित्रों 26 या 27 प्रकार के अध्यक्षों का उल्लेख होता था जो विभिन्न विभाग के स्वामी होते थे। क्वेश्चन 43, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में कितने अधिकरण और श्लोक हैं? 15 अधिकरण 6000 श्लोक, 10 अधिकरण 5000 श्लोक, 20 अधिकरण 3000 श्लोक या 12 अधिकरण 6000 श्लोक। तो सही उत्तर है आपका कौटिल्य के अर्थशास्त्र में आपके 15 अधिकरण और 6000 श्लोक थे। A correct answer.
और मित्रों, ये जो अर्थशास्त्र है ये संस्कृत में है और गद्य भाषा संस्कृत है, गद्य पद्य मिश्रित हैं और ये सूत्र शैली अथवा ग्रंथ शैली में लिखा गया है। और इसमें जो 6000 श्लोक, 15 अधिकरण और 180, मित्रों ये भी याद रखिएगा, 180 प्रकरण हैं। और हिंदू राजशासन पर प्राचीनतम पुस्तक ये पता ही है। और इसकी पहली प्रति जो खोजी गई थी 1905 में राम शास्त्री के द्वारा, अर्थशास्त्र की पहली पांडुलिपि खोजी गई राम शास्त्री के द्वारा 1905 में और प्रथम अंग्रेजी अनुवाद 1915 में हुआ। क्वेश्चन 44, रबतक अभिलेख के अनुसार कनिष्क ने अपने एक अधिकारी को एक मंदिर के निर्माण का आदेश दिया जहां नाना देवी एवं अन्य देवी देवताओं की प्रतिमाओं को स्थापित करना था। वह अधिकारी कौन था? मोकोन जोका, अब्दागेशस, गणपतो या सफर? तो सही उत्तर है आपका कनिष्क ने अपने एक अधिकारी को मंदिर के निर्माण का आदेश दिया रबतक अभिलेख के अनुसार, जहां नाना देवी अन्य देवी देवताओं की प्रतिमा को स्थापित करना था और यह अधिकारी था मित्रों Safar. D correct answer Safar. Question 45 सुमेल करना है तो देख लीजिए सूची एक का सूची दो के साथ किस तरह से सुमेल होगा मित्रों। तो अमरावती आपका किससे सुमेल होगा, अपना अनुमान लगाइए मित्रों। आपका अमरावती सुमेल है, ये स्तूप है। भाजा, भाजा मित्रों ये आपका शैलकृत गुफा है। भुवनेश्वर, भुवनेश्वर है मंदिर और भीमबेटका शैलचित्र कला। क्वेश्चन 46, ओशो प्रकार की मुद्रा किसने चलाई थी? विमकड फाइसेस, कुजुल कडफिसेस, वासुदेव या कनिष्क? तो ओशो प्रकार की मुद्रा जिसने चलाई वो है आपका डी कनिष्क। क्वेश्चन 47, धारण और पुराण को निम्नलिखित में से किसके रूप में पहचाना, पहचाना जाता है? साहित्य, मन के मुद्राएं, ताल के यंत्र। तो धरण और पुराण को जिसके रूप में पहचाना जाता है वो है आपका सी कॉइन्स या मुद्राएं। क्वेश्चन 48, दो मस्तूल वाला जहाज निम्न राजा के सिक्कों पर अंकित प्राप्त होता है। वासष्टि पुत्र पुलमावी, वेदश्री सातकर्णी, यज्ञश्री सातकर्णी, पुलमावी चतुर्थ। तो दो मस्तूल वाला जहाज जिस राजा के सिक्कों पर अंकित प्राप्त होता है वो है आपका सी यज्ञश्री सातकर्णी।
49 पहली बार किसने अपनी मुद्राओं पर छंदोबद्ध मुद्रालेख उत्कीर्ण करवाया था? कनिष्क, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त प्रथम, रामगुप्त। तो जिसने अपनी मुद्राओं पर पहली बार छंदोबद्ध मुद्रालेख उत्कीर्ण करवाया था वो है आपका बी समुद्रगुप्त। और ये भी याद रखिएगा मित्रों कि गुप्त शासकों ने सर्वाधिक सोने के सिक्के जारी किए और साथ में गुप्त सोने के सिक्के तौल एवं मान में कुषाण स्वर्ण सिक्के से भारी थे, लेकिन स्वर्ण की मात्रा कुषाणों की तुलना में कम थी। क्वेश्चन 50 सुमेल करना है मित्रों, देख लीजिए आपका ये सूची एक को सूची दो के साथ, तो <clears throat> अपना अनुमान लगाइए। तो पहला भरत मेंट, ये किसके साथ सुमेल होगा? तो ये सुमेल होगा मित्रों, पुस्तक है है ग्रीव दंडिन, ये इजी है, बताइए। काव्यादर्श, ईश्वर रक, ईश्वर कृष्ण, तो ये है सांख्य कारिका। भर्तृहरि श्रृंगार शतक। 51 किस गुप्त शासक शासकों के सिक्के पर चामर धारणी का अंकन है? समुद्रगुप्त, कुमारगुप्त प्रथम, समुद्रगुप्त और कुमारगुप्त, या फिर सिर्फ समुद्रगुप्त। तो जिस गुप्त शासक या शासकों के सिक्के पर चामर धारणी का अंकन है वो है आपका समुद्रगुप्त और कुमारगुप्त, मतलब कह सकते हैं सी आंसर करेक्ट है। 52 हर्षचरित अध्यायों में विभक्त, हर्षचरित अध्यायों में विभक्त जिन्हें कहा जाता है उच्छ्वास, अधिकरण, सर्ग, तरंग। तो हर्षचरित अध्यायों में विभक्त जिन्हें कहा जाता है ए उच्छ्वास, बी अधिकरण, सी सर्ग, तरंग। तो सही उत्तर है आपका ए उच्छ्वास। सॉरी मित्रों, ए उच्छ्वास। 53 चीनी यात्री फाह्यान चीन के किस स्थान से भारत आया था? तो वू युंग, वुहान, बीजिंग या पेकिंग। तो चीनी यात्री फाह्यान आपका जिस स्थान से भारत आया था ए ऊ यंग नामक एक शहर है मित्रों, और जिसका मूल नाम कुंड था। और भारत की यात्रा की शुरुआत उसने चंगन से की और 399 ईस्वी में भारत आया और 14 वर्ष तक भ्रमण करने के पश्चात 414 में मित्रों जलमार्ग से लंका जावा होते हुए अपने देश लौट गया। यात्रा विवरण फो क्यो की है इसका, और इसने पाटलिपुत्र में 3 वर्ष रहकर संस्कृत की शिक्षा या सीखा था।
क्वेश्चन 54, गुप्त युगीन मूर्ति शिल्प में राजा बलि द्वारा यश के संपादन का अंकन कहाँ से ज्ञात है? विदिशा, नचना कुठारा, पवाया या दसपुर? तो गुप्त युगीन मूर्ति शिल्प में राजा बलि द्वारा यश के संपादन का अंकन आपका ज्ञात है सी पवाया, पवाया से। और ये पवाया की मूर्ति कला मेनली है मित्रों। क्वेश्चन 55, निम्नलिखित सिक्कों को काल क्रमानुसार व्यवस्थित करके सही उत्तर का चयन करना है। अप्रतिघ प्रकार के सिक्के, धनुर्धारी प्रकार के सिक्के, सिंहासन प्रकार के सिक्के या ध्वजधारी प्रकार के सिक्के। तो सही उत्तर आप अपना पहले अनुमान लगा लीजिए मित्रों। तो सही उत्तर है आपका ए, मतलब सबसे पहले नंबर पे आता है आपका ध्वजधारी प्रकार के सिक्के, उसके बाद आता है धनुर्धारी, ध्वजधारी, धनुर्धारी, फिर सिंहासन प्रकार, फिर अप्रतीक घ प्रकार के सिक्के। तो कह सकते हैं ध्वज, धनुर्, सिंहासन, अप्रतीक। 56, सिंधु पर आरंभिक अरब आक्रमण के समय वहां का शासक कौन था? दाहिर, जुनैद, चच या फिर जयसिंह। तो सिंधु पर आरंभिक अरब आक्रमण के समय वहां का शासक, आसान सा प्रश्न है, ए दाहिर था। और सिंध पर अरबों का प्रथम आक्रमण मित्रों सभी को पता होगा मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में 712 ईस्वी में हुआ। और सिंध पर अरब आक्रमण की जानकारी चचनामा नामक ग्रंथ से, इस ग्रंथ का मित्रों फारसी अनुवाद अबू बकर कूफी के द्वारा किया गया। तो ये याद रखने लायक बात है कि चचनामा का फारसी अनुवाद अबू बकर कूफी के द्वारा। क्वेश्चन 57, राष्ट्रकूट कला का अत्यंत सुंदर और सुप्रसिद्ध शिव पार्वती परिणय का दृश्य कहाँ अंकित है? मान्यखेत, एलोरा, एलिफेंटा, राधनपुर। तो सही उत्तर है मित्रों, यहाँ पे दो उत्तर सही दिखा रहा है, एलोरा और एलिफेंटा, और दोनों में ही पाया जाता है। एलोरा में मित्रों पता होगा कि कुल 34 गुफा मंदिर हैं, 1 से लेकर 12 तक बौद्ध और 13 से लेकर 29 तक शैव, और गुफा संख्या 30 से लेकर 34 तक जैन है। और एलोरा में ही मित्रों कृष्ण प्रथम द्वारा निर्मित कैलाशनाथ मंदिर स्थित है, जो पाषाण को काटकर सबसे प्रसिद्ध मंदिर है। एलिफेंटा मुंबई में स्थित है और इसमें मुख्यतः शैव धर्म से संबंधित है। तो जो इसमें उत्तर माना गया है, आयोग ने माना है, उसको बी को करेक्ट माना है।
58 पाल शासक रामपाल का ऐतिहासिक जीवन वृत्त रामचरित किसने लिखी थी? सोमप्रभाचार्य, संध्याकर नंदिन, हेमचंद्र, पद्मगुप्त। तो पाल शासक रामपाल का ऐतिहासिक जीवन वृत्त लिखा गया सी हेमचंद्र के द्वारा। सॉरी मित्रों, लग रहा है इसमें कुछ गड़बड़ी है, ये बी है मित्रों, माफ कीजिएगा गलत उत्तर के लिए। ये बी है संध्याकर नंदिन। और इस ग्रंथ में स्वयं को कलयुग का वाल्मीकि, कालीकाल वाल्मीकि तथा रामपाल को राम कहा है संध्याकर नंदिन ने। और यह ग्रंथ मित्रों द्विअर्थी श्लेष, जिसको कहते हैं श्लेष प्रकार के प्रकार से लिखा गया ग्रंथ का उदाहरण है। और इसमें मित्रों कैवर्तों के नेता भीम को पराजित करने का भी उल्लेख है। और संध्याकर नंदिन के जो पिता थे प्रजापति नंदिन, रामपाल का संधि विग्रहित था। क्वेश्चन 59, पूर्वी भारत में विक्रमशिला महाविहार बौद्ध धर्म के किस संप्रदाय का प्रधान केंद्र था? वैभाषिक, विज्ञानवाद, वज्रयान, शून्यवाद। तो सही उत्तर क्या है? पूर्वी भारत में विक्रमशिला महाविहार बौद्ध धर्म के जिस संप्रदाय का प्रधान केंद्र था वो है आपका वज्रयान, सी करेक्ट आंसर। 60 संगम साहित्य ग्रंथ तोलकपियम किस विद्या से संबंधित है? राजनीतिक इतिहास, ललित कला, कविता या व्याकरण। तो संगम साहित्य ग्रंथ तोलकपियम जिस विद्या से संबंधित है वह है आपका डी व्याकरण। और ये मित्रों प्राचीनतम <clears throat> संगम साहित्य है, एकमात्र उपलब्ध। और रचनाकार तोलकपियर अगस्त ऋषि के बारह शिष्यों में से एक थे। तमिल व्याकरण ग्रंथ है, सूत्र शैली में लिखा हुआ है। और संगम काल के तीन महाकाव्य ग्रंथ महत्वपूर्ण जो उपलब्ध हैं, शिल्पाधिकारम, इलंगो आदि के रचयिता या लेखक, मणिमेखलय, शीतलय सत्यनार, जीवक चिंतामणि लेखक तिरुत तिरुक देवर। 61 निम्नलिखित उत्खनित स्थलों में से कहाँ से दक्षिण भारत और रोमन जगत के बीच व्यापारिक संबंधों के साक्ष्य मिले हैं? अरिकामेडु, नागार्जुनकोंडा, हल्लूर, मास्की। तो जहां से दक्षिण भारत और रोमन जगत के बीच व्यापारिक संबंधों के साक्ष्य मिले हैं, ए अरिकामेडु। उत्खनित स्थलों में से कहां से दक्षिण भारत के रोमन जगत के बीच व्यापारिक संबंधों के साक्ष्य मिले हैं? अरिकामेडु।
सिक्सटी टू, गुर्जर प्रतिहार राजवंश के प्रथम पुरुष हरिश्चंद्र का उल्लेख किस उल्लेख में किया गया है, किस अभिलेख में किया गया है? मिहिर भोज के ग्वालियर प्रशस्ति, बाउक का जोधपुर अभिलेख, गोविंद तृतीय का राधनपुर अभिलेख, पुलकेशिन द्वितीय का ऐहोल अभिलेख। तो गुर्जर प्रतिहार राजवंश के प्रथम पुरुष हरिश्चंद्र का उल्लेख जिस अभिलेख में है वो है आपका बी, बाउक का जोधपुर अभिलेख। सिक्सटी थ्री, चीन में कुमारजीत के बाद बौद्ध ग्रंथों का अनुवाद निम्न में से किसने नहीं किया था? पुण्यत्रात, बुद्ध यशस, धर्म यशस, शांत रक्षित। तो चीन में कुमारजीत के बौद्ध ग्रंथ के बाद बौद्ध ग्रंथों का अनुवाद जिसने किया उसको याद रखिए मित्रों। तो आपके पुण्यत्रात ने किया, बुद्ध यशस ने किया, धर्म यशस ने किया, शांत रक्षित ने नहीं किया था। क्वेश्चन सिक्सटी फोर सुमेल करना है मित्रों, तो देख लीजिए, एक तरफ मंदिर है और एक तरफ स्थान है, तो देख लेते हैं। होय सलेश्वर, ये आसान सा है मित्रों, ह से होय शलेश्वर, ह से हलेबिड। कुंभल श्याम, ये है चित्तौड़। श्रीरंगम तिरुल, चिरापल्ली, विजय विट्ठल, ये मित्रों है आपका हम्पी। सिक्सटी फाइव, धर्मशास्त्रों में पति के प्रवास में रहने की स्थिति में स्त्रियों के लिए किस पद शब्द का प्रयोग किया गया है? प्रोषित भर्तिका अथवा प्रोषित पतिका, मृत भर्तिका, सदोवधु, ब्रह्मवादिनी। तो धर्मशास्त्रों में पति के प्रवास में रहने की स्थिति में स्त्रियों के लिए जिस पद या शब्द का प्रयोग किया गया है वो है आपका प्रोषित भर्तिका या प्रोषित पतिका, ए। क्वेश्चन सिक्सटी सिक्स, खजुराहो के मंदिर वास्तुकला के निम्नलिखित भागों को अवरोही क्रम में व्यवस्थित करते हुए कूट से सही उत्तर जानना है मित्रों, तो आप यहीं से करने का प्रयास करिए। जगती, आमलक, कलश या अधिष्ठान। तो अवरोही क्रम में सबसे पहले क्या आएगा मित्रों? सबसे कलश, फिर आमलक, फिर अधिष्ठान और अंत में जगती। ये है आपका क्रम। क्वेश्चन सिक्सटी सेवन, कुट नीमत के लेखक कौन थे? दामोदर गुप्त, लक्ष्मीधर, महेंद्र वर्मा या देवगढ़? तो कुट नीमत के लेखक आपके ए करेक्ट आंसर है दामोदर गुप्त।
क्वेश्चन 68, संपूर्ण इतिहास विचारधारा का इतिहास है, किसका कथन है? Charles Firth, Collingwood, Renier, Walter Raleigh. तो संपूर्ण इतिहास विचारधारा का इतिहास है, यह कथन है आपका कॉलिंगवुड का। क्वेश्चन 69, ऐतिहासिक शोध के संदर्भ में मित्रों कौन सा कथन सही है आपको बताना है, तो एक एक करके देखते चले जाते हैं। ऐतिहासिक अनुसंधान का संबंध ऐतिहासिक समस्याओं के वैज्ञानिक विश्लेषण से है, सही है ये आपका मित्रों अनुमान लगाइए, हाँ बिल्कुल सही है। दूसरा, <coughs> ऐतिहासिक अनुसंधान अतीत का विश्लेषण करता है, तो सही है, हाँ सही है। तीसरा, ऐतिहासिक शोध को सदैव अभिलेखों का प्रयोग करना चाहिए, तो ये मित्रों सही है, तो ये आपका गलत है मित्रों। आपका सही उत्तर सी है, 1 और 2। क्वेश्चन 70, बड़ा क्वेश्चन है मित्रों, जो सुमेलित नहीं है उसको ध्यान देना है। शोध डिजाइन, आंकड़ों के संकलन और विश्लेषण के लिए प्रत्येक स्तर के लिए ढांचा बनाना, सही है, तो ये मित्रों आपका गलत है। बी, शोध लघु ग्रंथ, प्रस्तावना, साहित्य, पुनर्मिलन, शोध प्रणालियां, परिणाम, चर्चा एवं निष्कर्ष, सही है, ये भी गलत है। शोध प्रतिवेदन, प्रस्तावना, शोध प्रणालियां, सूचकांक, प्रस्तुतिकरण, विश्लेषण, निष्कर्ष, सही है, तो ये भी गलत है। अंतिम प्रश्न, शोध पत्र, प्रस्तावना, शोध प्रणालियां, परिणाम, निष्कर्ष, तो ये आपका मित्रों बिल्कुल सही है, तो डी सही उत्तर है मित्रों। ये देख लीजिए शोध से संबंधित, हालांकि ये टीजी और tgtpgt के में नहीं पूछा जाता है, पर assistant professor की परीक्षाओं में पूछा जाता है। तो ये मित्रों प्राचीन इतिहास की एक सीरीज है, कठिन से कठिन प्राचीन इतिहास के प्रश्नों को इसमें रखा गया है, जो आए हुए सारे प्रश्न हैं। तो इस सीरीज के माध्यम से मित्रों कम से कम प्राचीन इतिहास के बहुत सारे कठिन प्रश्न आपके तैयार होंगे। बने रहने के लिए BANARSI ANCHAL।